पनीर की बारीस हो तो यह पनीर वाले कुलचे आपको 35 रुबे में मिलने वाले हैं यह उससे पनीर के पनीर rocket को कहीं शोड़ों कहीं भी 50 रुबे में भी तरीके से बहाँ त्यारब करके शांदर तरीके से अभी आशोक नगर दिली में और यहां पर आद में लिए शेपी चलते हैं और देखते हैं किस तरीके से आपने इस पनीर वाले छोले कुल्चे त्यार करते हैं तो आप हमारे त्यार हो रहे हैं इनको इशनान करा जा रहा है इनको इस ना रहे हैं तो आप बटर में कुल्चे ना चुक है और इनको तभे पच्चे सजाया जा रहा है एव पर द्धनिया लगा दिया अच्छे इसके बाद में भैсят लेकर या याँ इसे हैं प्याज लगा रहे है तो यह बात तो बहुत की प्याण से अच्छे manufacturingTrance उतियार रुपे में मिलने वाले ये इस तरह से पनीर के खुंचE आपको 35 थोडो कहीं भी पचास रुपे में भी नहीं मिलेंगे जिस तरीवेत से जैन्दार तरीके तरीके से को शुरीट लगे हुए हैं को अख्य के साथ में ऐसे पैक कर लिया चोले तीयार है जैसे spread कि स्बेक होगे. तो अभी एक टोमाटर डाल चाहिए दूसरा कट रहा है और इसके उपर टेक्निक के साथ में नीबू नचोड़ रहे हैं इसके नीबू के जो बीज है वो नहीं जाने चाहिए अंदर यह टेक्निक है अपनी क्या बात है अब इसके उपर डल आहां मसाले यह क्या डाला भिया यह मसाला आको त्यार करते हैं यह क्या क्या रहते हैं कुछ बिखेंगे इस में बहुत सारे साथे अच्छे की अच्छी से कर रहा है मिक्स चोले हमारे त्यार हो गए हाँ प्लेट प्लेट लगनी शुरू हो चुकी हैं यहाँ-पर ओ talk इसके लोजी डिया है इसके अंदर आपका चाहर यह देखु प्लेट सांदार तरीकी तरिक्षी तरह त्यार हो गए और इस तरीके से 35 में आपको शांदार प्लेट कहीं भी नहीं मिलेगी तो बहिए एक बार अपना मोबाइल नंबर बता दो कोई आना चाहता तो इसको दिक्कत ना हो यहां तक आने में इस नंबर पर आपको अराम से एड्रस बता देंगे बाकी तो यह अशोग नगर में पढ़ते हैं अब देर नहीं करते हैं इसको टेस करते हैं और साथ में इतना सारा पनीर आपको इसके अंदर मिलने वाला सिल्फ पहतीस फॉपय में दे रहा है तो बहुत ही जवड़दस होने वाला और अब देर मीफरके इसको टेस करते हैं नहीं प McMक बटरस वारि संभाज घूजें आपको पूरी दिल्ली में इतने इस्प्रेशन तो जब भी आप जिन्दी आतो या पर आप जिन्दी से हो तो अठोक नगर आओ और भैया के इस्प्रेशन चोले पुर्चे ट्राइगरो मैंने आपको मुवाज नंबर देदी आगर आने में जिक्के दो कॉल कर लीजिए अग आप मुझे फेस्बॉक पर देख रहा है तो फॉलो कर लो यूडिव पर देख रहा है चैनल को सब्स्राइब जरू कर ले ना थैंक्यू गाइज